तो मेरे प्यारे बच्चों सुरुवात करते हैं वो कैबलरी क्लास की और आज के क्लास में जो पहला इंपोर्टेंट वर्ड है वो है कॉर्णर सर इसका ही पेडियेव बेज यह गा किसको लिखना पड़ेगा किसी को नहीं लिखना है सबका पीडियेव जाएगा टोटल पीडियेव एक साथ चला जाता है ग्रामर का और इसका भी ठीक है कॉर्णर पार्ट्सों पर स्पीच वाइज नाउन है मेरी जान क्या है यह नाउन है कॉर्णर ठीक है कॉर्णर का कोई खास इंपोर्टेंस नहीं है इंगलिश में लेकिन इसके साथ एक फ्रेज बनता है उसका बहुत इंपोर्टेंस है क्या आप जानना चाहते है उस फ्रेज को every nook and corner every nook and corner कोने कोने में I searched him in every nook and corner मैंने उसे हर कोने कोने में तलास किया ठीक है sentence लिख दें I looked for him in every nook and corner of the house घर के कोने कोने में मैंने उसे तलास किया चले इसमें कुछ और है ही नहीं बताने लैक कि हम इसमें आपको समय और आपका लें किसका हिंदी सर किसका every nook and corner का I looked for him in मैंने उसे तलासा लुक फर मतलब तलासना कहां तलासा every nook and corner हर कोने कोने में तलासा किस चीज के कोने कोने में मतलब चप्पे-चप्पे पर तलासा च्छान मारा, ठीक है, च्छाना तो सही मारा क्यों, अच्छा ठीक है, चलिए नेक्स्ट वर्ड बुलिए, फिर से बुलिए, क्या बुल रहे हैं, पीछे वाले, बचे, अच्छा नहीं मिला इसलें फिटिया, अच्छा, हाँ, देखिए जैसे होता है, कि सहचर सब्द जिसको बोलते हैं, always going together, वैसा ही है, चलिए, बोली फिर से, अमित, करेक्ट, करेक्ट शब्द को लेते हैं, करेक्ट जो है, जब गौर कीजेगा, करेक्ट एजएक्टिब भी है, और भब भी है, दो पार्ट्स वा पे स्पीच में यूज होता है, दोनों में हम सिखाएंगे आपको आप सिखना चाहेंगे, करेक्ट का मतलब सही, और भब में सही करना या जाचना, सही करना या जाचना, ठीक है, हम किसी चीज़ को सही या करते हैं, करेक्ट करते हैं, ठीक है, एक्जामपल हम लिखते हैं, तब आपको सही समझ में आएगा, ठीक है, यहां पर correct क्या है? एक adjective है. ठीक है, मेरे प्यारे दोस्तों. अब देखिए, जब सही करना या जाचना के अर्थ में लिखने हैं, तो यह कैसा verb है? यह transitive verb है. मतलब इसके बाद सीधे object आएगा, preposition आने की ज़रूरत है, और साथी साथ regular verb है, मतलब ED लगा करके उसको V2V3 बनाया जाएगा. एक और example आप देखना चाहोगे? बहुत simple है, आसान. बोली example आप इतना क्यों देते हैं हर चीज में? इक्जामपल ही है जो आपको clarity लाएगा, rules clarity नहीं लाता है, यकीन मान के चुँआ है, ठीक है? बहुत सारे बच्ची जाम निकालने का यही तरीका है, यही तरीका है, बेस्ट यही बेस्ट और सबसे simplest यही तरीका है, दिमाग पे कम लूट पड़ता है से, जीजें ज्यादा cover होती है असानी से, ठीक है? प्लीज my answer, correct! if there is any mistakes if there is any mistakes, i am feeling cold are you also? नेकस्ट वर्ड बुलिए नेकस्ट आ जी आ जाईए बहुत अच्छा है इसका एंटो हम भूल गए तो इसके लिए छमा चाहेंगे हम बता देते हैं इसका एंटो तो सबसे पहले इंकरेक्ट होगा के नहीं होगा इसका साइनो क्यों नहीं पूछे इसका साइनो भी तो पूछो रॉंग होगा के नहीं होगा इसका एंटो फॉल्स होगा के नहीं होगा इसका एंटो हाना अना अथेंटिक होगा के नहीं होगा अब बताओ इसका साइनों खुजने में तुमको बहुत मेहनत लगने वाला है क्या क्या होगा बताओ राइट होगा ट्रू होगा अथेंटिक हो जाएगा जेनुइन हो जाएगा हाई ना परफेक्ट हो जाएगा आई होप कि आगे बढ़ सकते हैं चलो नेक्स्ट वर्ड बुलो भाई मेरे कर्येशन इसी के खंदान से आया है क्या कर रहा है नान का काम कर रहा अच्छा कर्ये66 जेसे यह करेक्ट का जैसे अगर लिखेंगे उसमें option देगा, right भी रहेगा, true भी रहेगा, है ना, अच्छा बहुत अच्छा जवाब है आपका, बहुत अच्छा सवाल है आपका, देखिए, SAC काम नहीं कर सकते, SAC उट पठांग इस तरह का काम करता है, लेकिन अगर आपको कोई sentence के हिसाब से दे रहा है, तो वहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि sentence में कौन सा most suitable होगा, किलेरे बत, sentence नहीं दिया है, तो सब option में एक साथ देने का बनता, नहीं है, बस समझ में आ रही है, जी, बुले नहीं सा रैसी करता है तो हम कुछ नहीं कर सकते इसको, चले देखिए, correction noun है, correction का हिंदी नहीं बता सकते हैं, सुधार करना या शुधता, सुधार करना, सुधार करना तो, या फिर सुधार, आया ना, अब सोचे इसका synonyms क्या हो सकता है, improvement हो सकता है, amendment हो सकता है, amendment से बना है, हाँ है ना चेंज हो सकता है सुधार कर रहे हैं तो परिवर्दन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं हाँ है ना आल्टेरेशन हो सकता है आल्टेरेशन मने बदलना आल्टर मने बदलना नहीं हो सकता है हाँ अपडेशन हो सकता है अब्देट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं कि अपडेट कर रहे हैं कि नहीं कोई बोलता नहीं है सब गुसा गया हम क्या किए इतना सारा साइनों बता दिए अब सोचुए एंटो इसका आएका उतना contextual है एंटो इसका इसका एंटो contextual है यह नहीं है तब आगे बुलिए कॉस्ट कौन वाला अच्छा कॉस्ट में बहुत सारा चीज सीखना है सीखना के लिए तैयार है अप लोग कॉस्ट नाउन भी है और कॉस्ट वह भी है नाउन के रूप में इसका हिंदी होता है कीमत और कीमत के होना होता है कीमत लगना या कीमत होना कीमत होना जैसे एक संटेंस रूप में इसका सायनों कोता है मैं प्रियंग रूप चीज़ हम बताने जारे हैं बस मामला खतम हो गया, टीचर भी खुश है, बच्चा भी खुश, लेकिन जो ये सब चीज़ें दी आप नहीं कर रहे हैं, जो हम डिटेल कर रहे हैं, तो आपका competition के लाइक vocabulary पढ़ाई नहीं हो रहा है, वो primary school वाला पढ़ाई हो रहा है, हिंदी सीखना, समझ रहे बात, इस कलम की कीमत, जिससे हम लिख रहे हैं भी आपको दिख रहे हैं, ठीक है, 7000 रुपीज है, जिससे लिखा रहा है, डिजिटल पेन इसको बोलते हैं, ठीक है, तो किसी चीज का कीमत बताना है, तो अंगरेजी में लिखेंगे, इस पेन, कॉस्ट्स, रुपीज, 7000, अभी जरा गौर करना, कीमत है, एनि हम बात कब की कर रहे हैं, पास्ट की की परजेंट की, परजेंट की बात कर रहे हैं, तो इसमें जो है, भी फाइव, एनि परजेंट इन डिफनिटी यूज़ होगा, और इसका दूसरा तरिकाशी बना सकते हैं, देखिए जरा सा, यह वर्ब है, तो यह क्या है, सबजेक्ट ना है, सबजेक्ट अब वर्ब के बीच में, पोस्ट्राफी इसका जरूरत पड़ता है, क्या, नहीं पड़ता है, इसलिए नहीं लगाईएगा, एदी हम इसको ऐसे लिख दें, गौर से समझेगा, जो हम अब लिखने जा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर कॉस्ट क्या है, नाउन है, और यह भी क्या है, नाउन है, और दोनों के बीच में, रिलेशन बनाना नहीं के लिए, किसका जरूरत पड़ा, हलांकि यह गलत है लिखना, पुछे क्यों, निर्जीव चीजों के साथ, अपस्टॉफियस, नहीं लगाते हैं, इसका सही फॉर्म क्या होगा, यह तो गलत ना हो गया, निर्जीव होने के कारण, किसके कारण गलत हो गया, नूटर जेंडर क्या होने के कारण, तो इसका सही जो होगा, वो होगा, तो आप यहां पर देखिए, यह जो कॉस्ट है, यह नाउन है, ठीक है, और यहां वाला जो कॉस्ट था, यह क्या था, वो अब था, तो हम जो बात highlight करना चाहते हैं, कीमत होना या कीमत लगना के मामले में, वर्ब के रूप में, used, always, in, present indefinite, and past indefinite, यही इसमें जो highlight करने वाला point है, कि जब यह वर्ब के रूप में रहता है, तो हिंदी आपका किसी टेंस में रहे हैं, इससे मतलब नहीं है, लेकिन इसका अंग्रेजी दोही टेंस में हो सकता है, या तो present indifinit में हो सकता है, या तो past indifinit में हो सकता है, ठीक है, अच्छा आप ज़राग और से देखो, ज़ी हम जाते हैं अगले पेज में चले जाते हैं अगले पेज में इसको लेके चले जाते हैं तेयार हो ना सब लोग क्या अगबका रहे हो इस कलम की कीमत 7000 रुपे लगी थी इस कलम की कीमत 7000 रुपे लगी थी ठीक है अब चुकि पास्ट इंडिफिनेट हमने पता है तो वीटू का जरुवत पड़ेगा तो कॉस्ट का वीटू कॉस्ट का वीटू कॉस्ट रह जाता है इस पेन कॉस्ट कॉस्ट कितना रुपीज 7000 तो आप जो देखो यहां पर यह कॉस्ट है ना यह वीटू है और यह क्या है सब्जेक्ट है आप चाहो तो इसको नाउन के रूप में यूज करके ऐसे बना सकते हो दे कॉस्ट अफ दिस पेन वाज पास्ट है तो वाज होगा रुपीज साकित घड़ी देख रहे हो क्लास है इसके बाद तो यह समझना होगा आपको यहां पर थोड़ा सा अच्छा एक एक ग्जामपल और इस कलम की कीमत मुझे साथ जार रुपे लगी थी इसमें एड कर देते हैं इस कलम की कीमत तो सर यह कोस्ट का तीनों फ़र्म एक ही रहता है ना तो पर इसमें हिंदी से ही पकड़ा जाएगा इसका इंग्लिस में पर पास्ट इंडिप नहीं दिया रहेगा तो आपको अपने कॉमन सेंस लागा के पकड़ना होगा जै सर ठीक है तो अब इसका क्या बनेगा दिस पेन कोस्ट मी जिसको लगा उसका चर्चा करो रुपीज सेवें थाउजंड समझ में आया कि कैसे वर्ब का यूज करना होता है सेंटेंस के अंदर और इसको जानोगे तो इसका कॉमनेर भी असानी से बन जाएगा डिस्क्रिप्टिव में भी काम आ जाए जितना हम क्लास में करते हैं उतना ही इंक्वेरी में बताते हैं और जो नहीं कर सकते हैं आप लाख बोल लिजिये हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे क्योंकि हम करी नहीं सकते हैं तो कैसे एक्सेप्ट कर लें हो तुल से बखवास बनना चाहते हैं तो मैंटरौल हांगटल दीजे लेकिन नानी घर बोले में जो सुकुन है वाकि किसी ना maternal house में है ना granny house नानी घर बोलने में सुकुन ही है कि मामा को थोपिया करके सामान खरिदवाएंगे खरिदवाईए नहीं कहे खरिदवाईएगा बाल नूच लेंगे मौसी को थोपिया करके अपना फेवरिट खाना बनवाएंगे नहीं कहें बनाएगी राइट है के रहूंगे बाल नूचा नूची हो जाएगा अंग्रेज लोग कभी सब सुख भोग सकता है उट जानवों नहीं करता है कि मौसी अफुआ में क्या अंतर है तो मेरे प्यारे बच्चो मेरा थोड़ा तवित खराब लगने लगा अचानक से ठंड के कारण क्या हम क्लास को आज यहीं पर रुख दे सकते हैं तो आज के वोकेबलेरी क्लास में इतना ही हमको उमीद है कि आज का वोकेबलेरी क्लास भी आपको बहुत सारा नया चीज सिखाया होगा जो बहुत उपियोगी है तो ठोकने का बनता है कि नहीं? क्या ठोकने का बनता है भाई लो? लाइक ठोकने का बनता है और जोकने का बनता है कि नहीं? कहां जोकने का बनता है? ग्रूप्स में तहां का फेस्बूक, वाटसेप, टेलिग्राम जहां भी है तो जोको इसका लिंक राइट और नए हो तो क्या करो परिवार का सदस से बन जाओ कैसे बनोगे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाके औल को सिलेक्ट करें ठीक है और परिवार के सदस बन गए हो तो ने होता जाएगा कि नहीं जाएगा मतलब नोडिफिकेशन जाएगा अपने घर में कैसे आने दोगे यूट्यूब नोडिफिकेशन मोबाइल के सदिक्स में ऑन करके ऑन करके घंटी बजा के जी ठीक है अब भी शेक आपकी आवाज कट गई फिर से बूलिए क्या बूल रहा है आज के लिए इतना ही पर खतम करें बहुत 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 दनेवाद बहुत बहुत दनेवाद